नमस्कार मित्रों, स्वागत याब शभी का हमारे यूट्यूब चैनल में नमस्कार विरिस्टिक राशी वालो हे भगवान यह कैसा धर्म शंकर्ड है अब सब कुछ आपके हाथ में है प्रभू आने वाले अगले तीन दिन हो जाए साउधान काल के गाल में बुरी तरहशे फल्स चुके हो अब सब कुछ भगवान के हाथ पर सोड़ दो और देखो आने वाले अगले तीन दिन आपके शाथ क्या-क्या खिलवाण होने वाले हैं आज की हा पूरी वीडियो ग्रह नक्षत्रों के चाल के आधार पर नर्मान हुआ है अंत्रिक्स के व्यापक ग्रह पूरी तरहशे बदल चुके हैं और अगले तीन दिन तक काफी प्रभावशिल रहेंगे अंत्रिक्स के व्यापक ग्रहप आने वाले अगले तीन दिन क्या-क्या अशर दिखाने वाले हैं आपके जिवन पर, आपके स्वास्थे पर, आपके व्यापार व्यवशाई पर, तो वहीं आपके लवलाइफ पर कौन से शुब एवं कौन कौन से अशुब परभाव डालने वाले हैं। उसके लिए क्या-क्या शावधानी आपको बरतना साहिए किन बातों का विशेश ध्यान में रखकर आगे बढ़ना है और इस काल के गाल से कैशे बाहर निकलना है उसके लिए वीडियो को अंत तक देखना होगा और वीडियो के अंत में एक जबरजस्त उपाय बताएंगे जो की दोस्तों इस दुनिया का कोई भी नकरात्मक शक्ति आपके उपर हावी नहीं हो पाएगा और दुश्मन आपका बाल भीबाका नहीं कर पाएगा उसके लिए वीडियो को अंत तक देखना होगा दोस्तों वीडियो के बीच बीच में कुछ शावधानियां कुछ गलतियां है आपकी जो की आपको नहीं करना है और अंत में उपाय है दिल थाम कर बैठिये और वीडियो को अंत तक देखते रही लेकिन उश्य पहले भगबान भोले नात के जो भी सच्चे भक्त वीडियो बनने लगेंगे तो आप जरूर लिखियेगा आईए दोस्तों वीडियो के शुर्बात कर लेते हैं भगबान स्री कृष्ण के एक अनमोल विचार सी देखिये दोस्तों भगबान स्री कृष्ण कहती है कि भरोशा खुद पर रखो तो ताकत बन जाती है और दुश्रों पर रखो तो कमजोरी बन जाती है आप कब शही थे इसे कोई याद नहीं रखता लेकिन आप कब गलत थे इसे सब याद रखती है पृत्वी पर ऐसी कोई व्यक्ति नहीं जिनका कोई समस्या ना हो और इस पृत्वी पर ऐसी कोई समस्या नहीं है जिनका कोई समाधान ना हो मंजिल चाहे कितनी ही बड़ी क्यों ना हो रास्ति हमेशा पैरों के नीचे से ही होती है इसलिए समस्या कोई भी हो वो इनसान से बड़ा नहीं हो शकता और इनसान की सबसे बड़ी कमजोरी यहा है कि वो तुरंत हार मान लेती हैं जबकी हमें ऐसा नहीं करना है बात अगर आपको शमर जाई हो और भगबान स्री कृष्ण के इन अनमुल विसारों से अगर आप शेह दोस्तों आगे बढ़ते हैं और जानते हैं आने वाले अगले तीन दिन आपके लिए किस तरह शिवैतित होने वाला है और क्या-क्या शावधनिया रखनी होगी दोस्तों यह शमय कुछ लोग जलन की भावनाशी आपकी आलूस ना कर सकती हैं विप्रित परिस्तितियों को धैरी और शांती से काम करें अगर भूमी सम्मंधित कोई गती वीधी चल रही है तो पेपर सम्मंधित का रिवाही बहुत ध्यान से करें अगर कहीं जास परताल करने के बाद ही करें तो आपके लिए बेटर रहेगा वही दोस्तों आपके लिए जो समय होंगी आपके नाराजगी भी सहन करने पड़ सकती है अगर कोई समस्या हो तो आपको तुरंत पतिकरिया देने से बसना होगा और बात एक दूसरे से ज्यादा नहीं करना है इसलिए वेस्तता बनाई रखना थोड़ा मुस्किल रहेगा काम के साथ साथ सम्मंधों को भी मजबुत रखने की जरूरत है वही दोस्तों आपके लिजो समय होंगी आपके दिन चलिया के लिजो समय होंगी देखिए व्यक्तिकत समस्या आशकती है लेकिन आप घवराने की वजाए परस्थितियों का शमाधान डूनने का प्रयाश करें और सफल भी रहेंगी देखिए दोस्तों अगर समस समस्या कैसी भी क्यों ना हो डट कर सामना करेंगे तो समस्या अपनी आप दूर चला जाएगा और समाधान आपको मिलने लगेगा देखिए दोस्तों परिवारिक सदस्यत किसी उपलबधीशे घर में उत्सव का महल अच्छा रहेगा और दोस्तों ध्यान रखें कि अगर प कारण बनेगा इसलिए अपने काम शेही मतलब रखें दूसरों पर जादा आपको इस समय रोका टोकी नहीं करना है ये आपके लिए बहतर रहेगा देखिए रोस्तों इस समय आवा जाही करना आपके थोड़ा परिसानिक का कारण बन शकता है हो शकेतों आप यात्रा ना कर तो अभी आपके लिए बेटर रहेगा शमानित और प्रभावशाली लोगों के संपर्क में आपको नए नए विश्यों की जानकारी मिलेगी घर के लिए इलेक्ट्रोनिक बस्तू की खरिदारी शंभव है और टेक्निकल के शेतर से जुड़े युगा वर्ग को रियल की आप संबंधों में खटाश नो आने दी इस बात का जरा ध्यान रखिएगा वरना इसकी बज़ह से आपका दामपत्य जीवन भी प्रभावित हो शकता है एक दूसरे में दोरियां बन जकती हैं देखिए दोस्तों यहाँ पर अभी आपके लिए थोड़ा सा अच्छा समय है जो लोग फाइनेंस से सम्मंधित उलजा हुआ था तो उनका काम सुलज सकता है और संतान की किसी समस्या को हल करने के लिए आपका सहयोग शक्रात्मग रहेगा आसपडोस की समाजिक गतिवीधियों में आपका वर्च सब रहेगा प्रौपटी से सम्मंधित कोई भी काम हल दिकलेगा और नकरात्मक लोगों से चलिये लोगों से दुर रहने का प्रयाश करें नहीं तो आपके लिए दिक्कत हो शक्ता है और आलस की इस्तिती से बसने का प्रयाश करें आलस इस समय आपके उपर ज्यादा आएगा आलस को अपने उपर हावी नहीं होने देना है इस का दरा दियान रखिएगा और इस वजह से आपके महत्पूर काम अटक शक्ति हैं और आज किसी भी तरह की आवाजा ही ना करें क्योंकि इसमें फायदे की बजाए नुक्षान होने की ज़्यादा आशंकाई बन रहे हैं शितारे कहते ही हर तरह से नुक्षान ही नुक्षान हो इसलिए जितना होशक कि आप घर पर ही अपने परिवार वालों के साथ बच्चों के साथ माता पिता के साथ समय बहतित करें तो अभी आपके रिए अच्छा रहेगा वही दोस्तों अगर आपकी व्यवशाय को लेकर बात करें तो यह समय मेडिया आर्ट कंप्यूटर आदि से जुड़े विवशाय में लावदायक इस्ततिया बन रही है लेकिन प्रती अस्परदाश अमंधित गतिवीरियों का शम्मान करना पड़ेगा शरकारी से बारत लोगों को अपनी मर्जी के विपरित कोई काम करना पड़ सकता है वही दोस्तों अगर आपकी लव लाइफ क को लेकर बात करें तो यह समय खान पान की लापरवाही से पेट संबंधित दिकती आएंगी जिससे स्वास्थे आपका विगड़ सकता है और आपका स्वास्थे खराब हो शकता है स्वास्थे के प्रती आपको लापरवाही नहीं करना है इस बात का जरा ध्यान रखियेगा दोस्तों खाश उपाय के अगर बात करें तो एक बाल्टी पानी लेनी है उसमें आपको पास निम्बू निचोड कर एक कप नवक और चार जोधाई शफेद सिर्का डाल कर इस मिसरंड से पूरे घर और खिड़की को भी दरवाजी को भी साफ कर दें यकीन मारी दोस्तों आपके घर को नेगेटिव एनर्जी छूबी नहीं पाएंगी और आपके घर सकारात्म उर्जा हमेशा बनी रहेगी जी हाँ ये उपाय बहुत ही सरल है और कारगार है आप करके देखिएगा आपको लाव जरूर देखिएगा